टीवी की दुनिया के टॉप सीरियल में से एक अनुपमा इन दिनों सुर्खियों में बना हुआ है। हाल ही में मेकर्स ने सीरियल में लीप की घोषणा करते हुए प्रोमो शेयर किया है। लीप का प्रोमो रिलीज होते ही सोशल मीडिया पर आग की तरह वायरल हो गया है। इस बार रूपाली गांगुली का लुक भी मेकर्स ने बदल दिया है। साथ ही जनरेशन लीप के कारण सभी शाह हाउस के बच्चे बड़े हो गए हैं। हालांकि यह देख दर्शक खुश नहीं है। अनुपमा में पंद्रह साल वाले लीप में अनुपमा बूढ़ी हो गई है और अनु की रसोई चलाकर सभी का पेट भर रही है। वहीं टीवी एक्टर शिवम खजूरिया की एंट्री होती है, जो अनुपमा को अपना बिजनेस पार्टनर बताता है। वहीं दूसरी तरफ आद्या के रूप में अलीशा परवीन दिखाई दे रही हैं। अलीशा फिर एक बार अनुपमा से अलग हो गई हैं और एक गुमनाम जिंदगी जी रही हैं। प्रोमो में अनुज, बा, किंजल जैसे किरदारों को नहीं दिखाया गया है। लीप के प्रोमो को देखने के बाद लोगों का रिएक्शन सामने आया है। एक यूजर ने लिखा है, इतनी बड़ी लीप लाने और बूढ़े होने की क्या जरूरत थी, और इसे निब्बा निब्बी प्रेम कहानी में मत बदलिए। इसके अलावा क्षमा करें, लेकिन मैं इसके लिए तैयार नहीं हूँ उसके साथ मोन्टाज पर किसी को देखने के लिए। मुझे टॉक्सिक स्टेन कहें, लेकिन यह मेरा अनु का शो है और अंत तक इसके केंद्र में रहना चाहती हूँ। वह एक ने अनुपमा के मेकर्स को लिखा कि आप इस सारी नफरत के लायक हैं डीकेपी। वह एक ने लिखा, अनुपमा बेहतर होता कि इस शो का समापन उस ग्रेट एक्ट्रेस के साथ किया जाता जिसने सारा शो अपने कंधों पर उठाया और उसके एफर्ट भी क्लियर थे और उन अमेजिंग स्किल को इस शो में कभी दोहराया नहीं जाएगा। वही एक ने लिखा, अनुज कपाड़िया अभी भी जीवित है, वैसा ही दिखता है, लेकिन अनुपमा वृद्ध है। वह शाह फैमिली की सेवा में वापस आ गई है। इस बार उन्हें आर्थिक रूप से समर्थन दे रही है, जबकि वे आराम से रह रहे हैं। रमेश कॉलरा, आपने बहुत ही शानदार यात्रा दिखाई है। महिलाओं को आपने संदेश दिया है कि अपनी राह पर कायम रहें। यदि सामाजिक मानदंडों पर सवाल उठाएंगी तो आप सब कुछ खो देंगी। वही एक ने लिखा, अनुपमा एपिसोड वन पर वापस आ रहा है क्योंकि अनुपमा फिर शाह परिवार की सेवा कर रही है। भाड़ में जाओ डीकेपी। पहली बार मैंने बुरे शब्द का इस्तेमाल किया है। मैंने यह शो देखना बंद करने का फैसला किया है क्योंकि वे हमेशा ही अनुज और अनुपमा को अलग कर देते हैं। जनरेशन लीप के बाद अक्षरा और नैतिक साथ रहे तो मान क्यों नहीं। इसी तरह हर कोई मेकर्स के इस लीप वाले फैसले से खुश नहीं है और अपनी नाराजगी ट्विटर पर ट्वीट कर जाहिर कर रहे हैं। इस शो में निशी सक्सेना और गौरव शर्मा ने एग्जिट ले लिया है। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।